नमस्कार, सुप्रभात, स्वागत है आप सभी का। मैं हूँ प्रीति, आइए शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। नोटबंदी का लक्ष्य डर फैलाना, राहुल गांधी का प्रधानमंत्री पर तंज, बताया दो विचारधाराओं की लड़ाई। खड़गपुर में टीएमसी दफ्तर पर गोलीबारी में दो की मौत, पार्टी ने कहा बीजेपी नेताओं की भूमिका की हो जांच, आरोपों से बीजेपी का इनकार। सहारा बिरला डायरी मामला लेकर जनता के बीच जाएगी कांग्रेस, याचिका खारिज होने को आम आदमी पार्टी ने बताया दुर्भाग्यपूर्ण, केंद्र ने कहा संवैधानिक पदों को प्रभावित करेगी जांच। बीएसएफ जवान वीडियो मामले में बीएसएफ ने गृह मंत्रालय को सौंपी रिपोर्ट, कहा डिब्बा बंद खाने का हुआ इस्तेमाल, भोजन की उच्च गुणवत्ता के लिए जारी किए दिशा निर्देश। तिरंगे के अपमान पर अमेजॉन कनाडा को सख्त चेतावनी, भारत ने कहा बिना शर्त मांगे माफी, नहीं तो रद्द होगा वीजा, बाजार से उत्पाद वापस लेने की मांग। जनवेदना सम्मेलन में कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने नोटबंदी समेत विभिन्न मुद्दों पर एनडीए सरकार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तीखी आलोचना की। राहुल गांधी ने कहा कि बीजेपी की सोच डराने वाली रही है। उन्होंने जनता से मौजूदा हालात से डरने की बजाय उसका सामना करने की बात कही।
तो ये दो फिलोसफीज की लड़ाई है। एक फिलोसफी कांग्रेस पार्टी की फिलोसफी कहती है डरो मत, और दूसरी फिलोसफी कहती है डरो और डराओ।
कांग्रेस के जनवेदना सम्मेलन में पार्टी उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने कार्यकर्ताओं को डरो मत का नारा दिया। राहुल ने कहा कि बीजेपी की सोच हमेशा से डराने वाली रही है और कांग्रेस डर मिटाने का काम करती है। उन्होंने कार्यकर्ताओं से मजबूती के साथ डर की विचारधारा का मुकाबला करने को कहा। साथ ही बीजेपी पर राष्ट्रीय संस्थाओं को कमजोर करने का आरोप भी लगाया।
And people say, well, demonetization was a bad decision. For the first time, for the first time in our history, a Prime Minister of India is being ridiculed the world over.
नोटबंदी की आलोचना करते हुए कांग्रेस उपाध्यक्ष ने इसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का निजी फैसला बताया।
डिमोनेटाइजेशन का मैसेज क्या है मैं बताता हूं। हिंदुस्तान के देशवासियों, आपका भविष्य नरेंद्र मोदी के हाथ में है, सिर्फ नरेंद्र मोदी जी के हाथ में और किसी के हाथ में नहीं।
कांग्रेस उपाध्यक्ष ने ढाई साल के दौरान एनडीए सरकार की परियोजनाओं पर भी सवाल उठाए। साथ ही कहा कि प्रधानमंत्री मोदी के अच्छे दिन का वादा तभी पूरा होगा जब कांग्रेस केंद्र की सत्ता में वापसी करेगी। विशाल दहिया, Rajya Sabha TV.
जनवेदना सम्मेलन को वरिष्ठ कांग्रेस नेताओं ने भी संबोधित किया। मनमोहन सिंह ने कहा कि नोटबंदी से देश को काफी नुकसान हुआ है। उन्होंने भारतीय अर्थव्यवस्था को बदलने के मोदी सरकार के दावों को खोखला बताया और कहा कि अंत की शुरुआत हो चुकी है। वहीं पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम ने 8 नवंबर की कैबिनेट बैठक को लेकर सवाल उठाए।
कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी के अलावा पार्टी के वरिष्ठ नेताओं ने भी नोटबंदी के मुद्दे पर प्रधानमंत्री मोदी की जमकर आलोचना की। पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने नोटबंदी को तबाही बताते हुए कहा कि इससे रोजगार पर बहुत बुरा असर पड़ा है। वहीं राज्यसभा में नेता प्रतिपक्ष गुलाम नबी आजाद ने नोटबंदी को सबसे बड़ा घोटाला करार दिया।
What a disaster this demonetization move was. It has hurt the country very badly. The things have gone from bad to worse in the last two months, but I venture to think that the worst is yet to come.
कि अब दुनिया का सबसे बड़ा स्कैम ये नोटबंदी है।
पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम ने नोटबंदी के फैसले की कमियों का जिक्र किया और उन्होंने 8 नवंबर की कैबिनेट बैठक को लेकर भी सवाल उठाए।
The RBI could not have recommended remonetization. How is the cabinet waiting? RBI's recommendation comes to the cabinet. And I'm going to tell you something. According to the records that we have been able to access so far, there is no record of a cabinet meeting.
एक ऐसी सरकार सत्ता में है कि जिनके लोगों में एक अहंकार है, एक घमंड है, और जैसे समझ रहे हैं कि सत्ता में आए हैं तो कभी सत्ता से जाएंगे ही नहीं।
इस मौके पर कांग्रेस पार्टी ने नोटबंदी के मुद्दे पर एक बुकलेट भी जारी की और नोटबंदी की वजह से मरने वाले लोगों को श्रद्धांजलि भी दी। विशाल दहिया, Rajya Sabha TV.
वहीं बीजेपी का कहना है कि नोटबंदी के मुद्दे पर देश की जनता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ है।
ये ऐसी आलोचना करना, कुछ ना कुछ बेकार आरोप करना, उसमें कोई मतलब नहीं है। What is the scam in this? There is nothing. It's openly done, transparent, and then everybody has been asked to account for the money they have. What is, where is the scam? The Congress party is worried about the growing popularity of Shri Narendra Bhai Modi.
इससे पहले बुधवार को तृणमूल कांग्रेस ने नोटबंदी और सीबीआई के दुरुपयोग के मामले में केंद्र सरकार की आलोचना की। पार्टी ने मामले में राष्ट्रपति से हस्तक्षेप की मांग भी की है। राष्ट्रपति से मुलाकात से पहले टीएमसी ने कोलकाता और दिल्ली में प्रदर्शन किया।
तृणमूल कांग्रेस सांसद बुधवार को एक बार फिर केंद्र सरकार के खिलाफ सड़कों पर उतरे। दिल्ली में इस विरोध प्रदर्शन के दौरान केंद्र सरकार की नीतियों के खिलाफ नारेबाजी की गई और उसके बाद दोनों सदनों के करीब तीस सांसद राष्ट्रपति भवन पहुँचे। उन्होंने राष्ट्रपति से नोटबंदी से लोगों को दिक्कतों के मामले में हस्तक्षेप की मांग की और साथ ही ये भी कहा कि सीबीआई का दुरुपयोग केंद्र सरकार कर रही है।
साजिश चल रहा है और सीबीआई को कॉन्स्पिरेसी ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन बना दिया गया, जिस साजिश में नोटबंदी के खिलाफ आवाज उठाने के कारण तृणमूल कांग्रेस के लोगों को, नेताओं को कष्ट दिया जा रहा है।
That the hard-earned money on which tax has been paid, the withdrawal restrictions have been in place now for over two months. Why can't the citizens of India draw their own money from the banks? Why is this happening?
Chit fund घोटाले के मामले में टीएमसी के दो सांसद सुदीप बंदोपाध्याय और तापस पॉल को सीबीआई पहले ही गिरफ़्तार कर चुकी है। मंगलवार को एक अन्य नेता कुणाल घोष से सीबीआई ने 12 घंटे तक कोलकाता में पूछताछ की थी। टीएमसी ने कुछ दिन पहले भी दिल्ली में प्रधानमंत्री के दफ्तर के घेराव की कोशिश की थी। संसद के बीते सत्र के दौरान भी टीएमसी नोटबंदी के मुद्दे पर सबसे ज़्यादा मुखर थी। पंचानन मिश्रा, Rajya Sabha TV.
विश्व बैंक ने वित्तीय वर्ष 2016-17 के दौरान भारत की विकास दर के अनुमान में कमी की है। बैंक के मुताबिक अब ये दर सात दशमलव छह फ़ीसदी के बजाय सात फ़ीसदी रह सकती है। विश्व बैंक ने विकास दर के अनुमानों में कमी का मुख्य कारण नोटबंदी को बताया है। हालाँकि बैंक ने सरकार के कदम को सुधार का नाम दिया है। उसके मुताबिक किसी भी सुधार का छोटी अवधि के विकास दर पर असर पड़ता है, लेकिन आगे चलकर इसके सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। बैंक को आशा है कि भारत में इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च, निवेश और खपत बढ़ने की संभावनाएँ हैं, जिसके चलते वित्तीय वर्ष 2018 और 19 में विकास दर रफ्तार पकड़ सकती है। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कहा है कि नोटबंदी और जीएसटी का असर इस साल से दिखने लगेगा। उन्होंने कहा कि इससे समानांतर अर्थव्यवस्था खत्म होगी और सरकार का राजस्व बढ़ेगा। वित्त मंत्री ने कहा कि अप्रैल से जीएसटी लागू करने की कोशिश हो रही है।
वाइब्रेंट गुजरात सम्मेलन में वित्त मंत्री अरुण जेटली ने नोटबंदी को साहसिक फैसला बताया। उन्होंने कहा कि दिक्कतें अब खत्म हो गई हैं। वित्त मंत्री के मुताबिक नोटबंदी से अर्थव्यवस्था पारदर्शी होगी और जीडीपी में भी बढ़ोतरी होगी।
This itself is going uh, to increase the transactions which are covered within the banking system, transactions uh, which can lead to higher revenues in the future, make us more compliant, and give us a cleaner and a bigger economy itself.
वित्त मंत्री ने एनडीए सरकार के आर्थिक फैसलों की बात भी की।
And after
उन्होंने बड़े बदलावों के लिए आर्थिक सुधारों को तेज करने पर ज़ोर दिया। वित्त मंत्री ने कहा कि डिजिटल लेन देन और जीएसटी से अर्थव्यवस्था को ताकत मिलेगी।
आज जो अर्थव्यवस्था का डिजिटाइजेशन होगा, और उससे जो इकोनॉमी, फॉर्मल इकोनॉमी का विस्तार होगा, वो और जीएसटी दोनों का मिलके जो प्रभाव अर्थव्यवस्था पे होगा, अर्थव्यवस्था को बड़ा बनाने का और विकास दर को और आगे बढ़ाने की क्षमता इन दोनों कदमों में काफी बड़ी मात्रा में है।
वित्त मंत्री ने कहा कि जीएसटी से जुड़े अधिकतर लंबित मुद्दों को सुलझा लिया गया है और बाकी मुद्दों पर सहमति बनाने की कोशिश जारी है। उन्होंने कहा कि सरकार जीएसटी को एक अप्रैल से लागू करना चाहती है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
तो खबरें जारी है, लौट रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
सितारों की कहकशा
है, यूं ही घूमते रहने का मजा ही कुछ और।
हम अपना प्यार बढ़ा रहे हैं, प्रेम, ये प्रेम की बातें होती हैं।
मेरा मजहब इंसानियत है।
बांसुरी को लेके और उसको मैं गाऊं ध्रुपद शैली में तो कितनी अच्छी बात होगी।
मैं सोचता नहीं हूँ, मैं महसूसता हूँ।
सपनों की उड़ान और उनके संघर्ष की रहगुजर।
हिंदू एक महकता हुआ फूल है और मुसलमान एक महकती हुई जूही का दरख्त है।
मैंने कहा अम्मा जो भी दाल रोटियों की खाऊंगा पर मैं रियाज करूंगा।
रास्ते पे पड़े हैं कीटाणु की तरह, लाइक एन इंसेक्ट।
बिना चोट लगे कोई आदमी अपना रास्ता नहीं बदलता है।
आइए चलिए मेरे साथ ताबिंदा सितारों की खूबसूरत महफिल में।
देखिए शख्सियत हर शनिवार रात साढ़े दस बजे और रविवार शाम साढ़े चार बजे सिर्फ Rajya Sabha TV पर।
उत्तराखंड में समुद्र तल से करीब साढ़े पंद्रह हजार फुट की ऊंचाई पर मौजूद दुनिया का सबसे ऊंचा गुरुद्वारा पवित्र श्री हेमकुंड साहिब। 1936 में बनकर तैयार हुआ गुरुद्वारा श्री हेमकुंड साहिब। दसवें सिख गुरु गुरु गोविंद सिंह के दुष्ट दमन रूप को समर्पित।
पश्चिम बंगाल के खड़गपुर में टीएमसी दफ्तर पर गोलीबारी में दो कार्यकर्ताओं की मौत हो गई, जबकि तीन कार्यकर्ता गंभीर रूप से जख्मी हुए हैं। बिंदापुर मेडिकल कॉलेज में घायलों का इलाज चल रहा है। नकाबपोश हमलावरों ने कल खड़गपुर में टीएमसी कार्यालय के अंदर और बाहर दोनों जगह बम फेंके और गोलियां चलाई। वारदात के बाद इलाके में तनाव फैल गया। पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है और हमलावरों की तलाश में जुट गई है। इस बीच टीएमसी ने इस मामले में बीजेपी नेताओं की भूमिका की जांच की मांग की है, तो बीजेपी ने आरोपों को बेबुनियाद बताया है।
बीएसएफ जवान वीडियो मामले में बल के महानिदेशक के के शर्मा ने अपनी अंतरिम रिपोर्ट गृह सचिव को सौंप दी है। रिपोर्ट में कहा गया है कि वीडियो में दिखाई गई दाल डिब्बा बंद थी, जबकि पुरान पराठा यूनिट की मेस में ही बना था। इस बारे में पूरी रिपोर्ट बीएसएफ आज सौंपेगी। गृह मंत्रालय ने 10 जनवरी को ही बीएसएफ को ये ये रिपोर्ट 24 घंटे में देने को कहा था। बीएसएफ ने रिपोर्ट पर कुछ नहीं कहा है, लेकिन सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक बीएसएफ के अंतरिम रिपोर्ट में तेज बहादुर यादव के वीडियो पोस्ट करने के बाद उठाए गए कदमों का जिक्र किया गया है। गृह मंत्रालय ने कहा है कि एक अतिरिक्त महानिदेशक और डीआईजी स्तर के अधिकारी को जवान को दिए जाने वाले भोजन की गुणवत्ता और पोषक तत्वों की स्थिति की जानकारी हासिल करने के लिए भेजा गया है। बीएसएफ के मेडिकल निदेशालय की एक टीम भी इस काम में उनके साथ लगाई गई है। ये सभी जवानों को दिए जा रहे भोजन के अलग अलग मापदंडों पर पड़ताल करेंगे। सेना ने जम्मू कश्मीर के पुंछ इलाके में नियंत्रण रेखा के पास घुसपैठ की कोशिश नाकाम कर दी है। आतंकवादियों का सुराग मिलने के बाद हुई मुठभेड़ में दो आतंकवादी मारे गए। सेना के प्रवक्ता के मुताबिक बेतार नाला के पास मंगलवार को दो आतंकवादियों का पता चलने पर यह कार्रवाई की गई। इससे पहले अखनूर में 9 जनवरी को जनरल रिजर्व इंजीनियर फोर्स के कैंप पर आतंकवादी हमला हुआ था। इसमें तीन लोगों की मौत हो गई थी। आतंकवादियों ने घटना को उस समय अंजाम दिया जब पहरे पर तैनात सिपाही अपनी ड्यूटी में बदलाव कर रहे थे। सुप्रीम कोर्ट ने सहारा बिरला डायरी मामले में सुनवाई करते हुए जांच के आदेश देने से मना कर दिया है। एनजीओ की तरफ से दायर याचिका में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इस मामले में ठोस सबूतों की कमी है, जिसके चलते जांच के आदेश नहीं दिए जा सकते। आयकर विभाग की छापेमारी के दौरान सहारा के ऑफिस से एक डायरी मिली थी, जिसमें कथित रूप से 2003 में गुजरात के तत्कालीन मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी समेत कई और मुख्यमंत्रियों को घूस देने की जानकारी थी। कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी अपनी रैलियों में इस मामले को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर कई बार निशाना साध चुके हैं।
मेरे हिसाब से बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण फैसला है और इससे ये जो एक बादल इन लोगों का जिनका नाम उन डॉक्यूमेंट्स में मेंशन्ड है, जिनको ये पेमेंट्स रिसीव हुए, उनके ऊपर से बादल हटेगा नहीं।
और अब बात समाजवादी पार्टी में जारी संघर्ष की। समाजवादी पार्टी प्रमुख मुलायम सिंह यादव ने एक बार फिर कहा है कि वो पार्टी को टूटने नहीं देंगे। बुधवार को दिल्ली रवाना होने से पहले लखनऊ में मुलायम सिंह यादव ने रामगोपाल यादव को सारे विवाद की वजह बताया, साथ ही अखिलेश यादव को इस विवाद से दूर रहने की सलाह भी दी।
समाजवादी पार्टी के अंदर उठे विवाद पर मुलायम सिंह यादव ने कहा है कि वो पार्टी को एक रखना चाहते हैं। उन्होंने दोहराया कि अखिलेश यादव ही पार्टी की तरफ से मुख्यमंत्री पद का चेहरा है। मुलायम ने दावा किया कि वो पार्टी को बचाना चाहते हैं और इसके लिए सब कुछ करेंगे।
मुझे पूरा भरोसा है कि पार्टी को एक रखेंगे, पार्टी को टूटने नहीं देंगे।
लिखा पढ़ी कर रहे लोग न तो समाजवादी पार्टी नाम बदलेंगे और न हम चिन्ह बदलेंगे अपने जन्म
मुलायम सिंह ने कहा कि रामगोपाल यादव अखिल भारतीय समाजवादी पार्टी बना रहे हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि रामगोपाल ने चुनाव आयोग से मोटरसाइकिल का चुनाव चिन्ह मांगा है। साथ ही दावा किया कि वो न पार्टी का नाम बदलेंगे और न ही चुनाव चिन्ह।
मिल गए जाके। तीन बार आपने देख लिया होगा मिले। चौथी बार का मुझे पता है और तीन बार का पूरा देश को पता है। हमें मिले। तो हमने कहा, हमसे कहते बोला, हमें छुड़ाएँगे, आपकी बहू और लड़का दो ही फंसे हैं, हम छुड़ाएँगे।
इससे पहले मंगलवार को मुलायम सिंह और अखिलेश यादव के बीच हुई बैठक के बाद पार्टी का विवाद सुलझ जाने के आसार बने थे। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में अब बहुत कम समय बचा है। समाजवादी पार्टी का विवाद अगर खत्म नहीं होता तो पार्टी को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। इधर साइकिल चुनाव चिन्ह के मसले पर चुनाव आयोग 13 जनवरी को अपना फैसला सुना सकता है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
AIADMK के प्रमुख शशिकला ने प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखकर पोंगल के दौरान जलीकट्टू से प्रतिबंध हटाने का आग्रह किया है। उन्होंने कहा कि इसे लेकर राज्य के लोगों में नाराजगी है। शशिकला ने प्रधानमंत्री से जलीकट्टू के आयोजन में आने वाली कानूनी बाधाओं को दूर करने के लिए एक अध्यादेश लाने की अपील की है। वहीं तमिलनाडु के मुख्यमंत्री पन्नीरसेल्वम ने अपनी सरकार से जलीकट्टू के आयोजन के लिए तैयार रहने के लिए कहा है। एआईडीएम के सांसदों के प्रतिनिधिमंडल ने इस मामले पर पर्यावरण मंत्री अनिल माधव दवे से मुलाकात की और प्रधानमंत्री कार्यालय में ज्ञापन भी सौंपा। वहीं डीएमके ने इस मामले में केंद्र पर दोहरे रवैये का आरोप लगाया। सुप्रीम कोर्ट ने साल 2014 में जलीकट्टू पर रोक लगा दी थी। भारत ने कनाडा में ई कॉमर्स कंपनी अमेजॉन की साइट पर तिरंगे वाले पायदान बेचे जाने को लेकर कड़ा ऐतराज जताया है। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने अमेजॉन कनाडा से तुरंत इसकी बिक्री रोकने और बिना शर्त माफी मांगने को कहा है। सुषमा ने ट्वीट करके कहा कि कंपनी को तुरंत तिरंगे का अपमान करने वाले सभी उत्पादों को हटाना चाहिए। साथ ही चेतावनी दी कि अगर ऐसा नहीं किया जाता है तो भारत कंपनी अधिकारियों को वीजा नहीं देंगे और पहले से जारी वीजा को भी रोक लिया जाएगा। विदेश मंत्री ने कनाडा में भारतीय उच्चायोग से मामले को तुरंत अमेजॉन कनाडा के शीर्ष अधिकारियों के सामने उठाने के निर्देश दिए हैं। अतुल भोबे नाम के एक शख्स ने सुषमा स्वराज को ट्वीट करके कनाडा में बिक रहे इस डोरमैट के बारे में जानकारी दी थी और विदेश मंत्री से कार्रवाई का आग्रह किया था। भारत और केन्या के बीच कृषि क्षेत्र में दो समझौतों पर हस्ताक्षर हुए हैं। दोनों देशों ने मनी लॉन्ड्रिंग और साइबर सुरक्षा के क्षेत्र में भी सहयोग पर जोर दिया।
लोकतंत्र में साझा विश्वास भारत और कीनिया के आपसी संबंधों को मजबूत करते हैं। हैदराबाद हाउस में कीनिया के राष्ट्रपति उहुरू केन्याटा के साथ साझा प्रेस वार्ता में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बातें कही। उन्होंने कहा कि दोनों देशों ने उपनिवेशवाद के खिलाफ लड़ाई लड़ी है। प्रधानमंत्री ने कहा कि कृषि में सहयोग, खाद्य सुरक्षा हमारी साझा प्राथमिकता है। उन्होंने दोनों देशों के बीच रक्षा क्षेत्र में भी भागीदारी बढ़ाने पर जोर दिया। इस मौके पर दोनों देशों के बीच कृषि क्षेत्र में दो समझौतों पर भी हस्ताक्षर किए गए।
We want and will encourage industry and businesses in both countries to take the lead in exploiting opportunities in healthcare, tourism, information technology, agriculture, blue economy and energy.
Kenya के राष्ट्रपति ने भी दोनों देशों के बीच व्यापार समेत दूसरे संबंधों को और मजबूत बनाने पर जोर दिया। उन्होंने कीनिया में निवेश का न्योता दिया है।
I invite Indian investors to take advantage of the infrastructure that my government has laid down, including the modern port of Mombasa.
Kenya के राष्ट्रपति ने उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी से मुलाकात की। दोनों नेताओं के बीच कई अहम मुद्दों पर चर्चा हुई। इससे पहले कीनिया के राष्ट्रपति ने राजघाट जाकर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की समाधि पर श्रद्धा सुमन अर्पित किया। भारत के तीन दिन के दौरे पर दिल्ली पहुंचे केन्या के राष्ट्रपति का राष्ट्रपति भवन में रस्मी स्वागत भी किया गया। Bureau report, Rajya Sabha TV.
बात मौसम की पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी तो मैदानी इलाकों में शीतलहर ने लोगों का जीना मुहाल कर दिया है। हिमाचल प्रदेश में ठंड से अब तक सात लोगों की जान जा चुकी है। मैदानी इलाकों में भी कड़ाके की ठंड पड़ रही है। दिल्ली में तापमान दो दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया।
कहीं बर्फबारी तो कहीं धुंध। पहाड़ों पर जारी बर्फबारी से पारे में तेजी से कमी आई है। कश्मीर, हिमाचल और उत्तराखंड में बर्फबारी से लोगों को भारी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। घाटी में पारा सामान्य से काफी नीचे जा चुका है। गुलमर्ग में न्यूनतम तापमान शून्य से 12.4 डिग्री सेल्सियस नीचे दर्ज किया गया। श्रीनगर का तापमान माइनस दो दशमलव तीन डिग्री दर्ज किया गया। वहीं लेह में भी जमा देने वाली ठंड पड़ रही है, जहां तापमान शून्य से नीचे ग्यारह दशमलव चार डिग्री दर्ज किया गया। इधर हिमाचल प्रदेश में जारी बर्फबारी का असर आम जनजीवन पर पड़ रहा है। हालांकि ताजा बर्फबारी से सैलानी काफी खुश नजर आ रहे हैं।
बाबूजी ऊपर तो बहुत ज़्यादा हो रही है, दो तीन दिन से बर्फ पड़ रही है। हम लोग दिहाड़ीदार बंदे हैं, बैठे हुए हैं।
पहाड़ों पे बर्फबारी हो रही है।
तो उससे कस्टमर बाहर नहीं निकलता, दुकानदारी में थोड़ी परेशानी हो रही है।
मैदानी इलाकों में सर्द हवाओं ने ठंड बढ़ा दी है। राजधानी दिल्ली में न्यूनतम तापमान चार दशमलव दो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। उधर जोधपुर जिले के फलौदी इलाके में तापमान शून्य से शून्य दशमलव पाँच डिग्री नीचे चला गया। पंजाब में भी ठंड ने लोगों को घरों में दुबकने को मजबूर कर दिया। अमृतसर में पारा लुढ़क कर एक दशमलव सात डिग्री सेल्सियस पहुँच गया।
बहुत ठंड है आज आज गलन वाली ठंड है, बहुत ज़्यादा ठंड है आज तो सबसे ज़्यादा ठंड मेरे ख्याल इस सीजन की सबसे ज़्यादा ठंड आज है।
कोहरे का बुरा असर हवाई और रेल यातायात पर पड़ा है। दिल्ली आने वाली 26 ट्रेनें देरी से पहुँची, वहीं सात ट्रेनों के समय में बदलाव किया गया और 11 ट्रेनों को रद्द करना पड़ा। छह अंतर्राष्ट्रीय और घरेलू उड़ानों में भी देरी हुई है। फिलहाल ठंड से निजात मिलना मुश्किल है। मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले दिनों में पहाड़ों पर बर्फबारी और होगी, जिसके चलते मैदानी इलाकों में शीतलहर जारी रहेगी। Bureau report, Rajya Sabha TV.
देश आज स्वामी विवेकानंद की एक जयंती मना रहा है। स्वामी विवेकानंद ने विश्व बंधुत्व और शांति के भारतीय दर्शन के संदेश को पूरी दुनिया में पहुँचाया था। प्रधानमंत्री ने स्वामी विवेकानंद को उनकी जयंती पर श्रद्धांजलि दी है।
अठारह में अमेरिका के शिकागो में हुई विश्व धर्म महासभा में स्वामी विवेकानंद का ये वही संदेश है जिसके जरिए उन्होंने पूरे अमेरिका और यूरोप का दिल जीत लिया था। दुनिया भर में भारतीय संस्कृति को गौरव और सम्मान दिलाने वाले स्वामी विवेकानंद का जन्म 12 जनवरी अठारह को कोलकाता में हुआ था। उनका वास्तविक नाम नरेंद्र नाथ दत्त था। नवंबर 1881 में रामकृष्ण परमहंस से मुलाकात के बाद वे आध्यात्मिकता की ओर चल दिए। 25 साल की आयु में उन्होंने संन्यास ले लिया और पैदल ही पूरे भारतवर्ष की यात्रा की। 4 जुलाई 1902 में उन्होंने महासमाधि ले ली। उन्होंने रामकृष्ण मिशन के जरिए भारतीय संस्कृति के विश्व बंधुत्व और मानव सेवा के मूल्यों को दुनिया भर के लोगों के बीच पहुँचाने में अहम योगदान दिया। विवेकानंद युवा भारत के प्रतीक के तौर पर भी जाने जाते हैं। युवाओं के बीच उनके विचार बेहद लोकप्रिय हैं। आतंक और हिंसा से कराह रही दुनिया में शांति और अमन के उनके संदेश की प्रासंगिकता आज के परिदृश्य में और भी ज्यादा बढ़ जाती है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Film अभिनेता अमरीश पुरी की आज पुण्यतिथि है। अमरीश पुरी को अभिनय की किसी एक विधा में बांधना मुश्किल है। एक तरफ जहाँ उन्होंने निशांत और जुनून जैसी कला फिल्मों में अपना लोहा मनवाया, तो मलयालम, तमिल और अंग्रेजी फिल्मों में भी उन्होंने बेहतरीन काम किया। इस दिग्गज खलनायक को याद करते हैं उनकी जयंती पर।
रौबीला चेहरा, बड़ी बड़ी आँखें और दमदार आवाज और उस पर शानदार गेटअप, इन्हीं खूबियों के जरिए अमरीश पुरी ने फिल्म जगत में अलग पहचान बनाई। 1971 में फिल्म रेशमा और शेरा से करियर की शुरुआत की।
हराम खोरो, ब्याह की अंगूठियाँ पहनने का इतना ही शौक था तो मुझे कहलवा भेजते, मैं तुम्हारे लिए घुंघरू बनवा देता। अब यहाँ खड़े खड़े क्या कर रहे हो? जाओ जाकर नाचो हवेली में हिजड़ों की तरह। आज तुम बहुत बड़ी भूल कर बैठे हो शोभराज। तुम्हारे कागजात और तुम्हारी जिंदगी दोनों मेरे हाथ में हैं। मोगैम्बो खुश हुआ।
उन्नीस सौ सत्तासी में आई फिल्म मिस्टर इंडिया अमरीश पुरी के करियर में मील का पत्थर साबित हुई और मोगैम्बो का किरदार अमरीश पुरी की पहचान बन गया।
बस जिस दिन वो फॉर्मूला मिल गया। कौन सा फॉर्मूला? जिसके इस्तेमाल करने से आदमी दिखाई ना दे, इनविजिबल हो जाए।
हॉलीवुड के निर्देशक स्टीवन स्पीलबर्ग की मशहूर film Indiana Jones and the Temple of Doom में अमरीश पुरी ने खलनायक के रूप में काली के भक्त का किरदार निभाया।
बलि मांगती काली मां, मुक्ति देगी काली मां, काली मां, काली मां, काली मां, शक्ति दे।
2006 में आई कच्ची सड़क उनकी आखिरी फिल्म रही। आज अमरीश पुरी इस दुनिया में नहीं हैं, लेकिन एक महान फिल्मी खलनायक के तौर पर अमरीश पुरी को हमेशा याद रखा जाएगा।
मुझसे कोर्ट में उलझने से बेहतर यही होगा गोविंद कि मामले को बाहर ही रफा दफा कर देते हैं। तुम तो जानते ही हो कि इंद्रजीत चड्ढा कभी शिकस्त नहीं खाता।
Bureau report, Rajya Sabha TV.
Chadha.
और अब आखिर में हेडलाइंस। नोटबंदी का लक्ष्य डर फैलाना, राहुल गांधी का प्रधानमंत्री पर तंज, बताया दो विचारधाराओं की लड़ाई। खड़गपुर में खड़गपुर में टीएमसी दफ्तर पर गोलीबारी में दो की मौत, पार्टी ने कहा बीजेपी नेताओं की भूमिका की हो जाँच, आरोपों से बीजेपी का इनकार। सहारा बिरला डायरी मामला लेकर जनता के बीच जाएगी कांग्रेस, याचिका खारिज होने को आम आदमी पार्टी ने बताया दुर्भाग्यपूर्ण, केंद्र ने कहा संवैधानिक पदों को प्रभावित करेगी जाँच। बीएसएफ जवान वीडियो मामले में बीएसएफ ने गृह मंत्रालय को सौंपी रिपोर्ट, कहा डिब्बाबंद खाने का हुआ इस्तेमाल, भोजन की उच्च गुणवत्ता के लिए जारी किए दिशा निर्देश।
तिरंगे के अपमान पर अमेजॉन कनाडा को सख्त चेतावनी, भारत ने कहा बिना शर्त मांगे माफी, नहीं तो रद्द होगा वीजा, बाजार से उत्पाद वापस लेने की मांग। और फिलहाल खबरों में इतना ही, आगे देखिए देश देशांतर। नमस्कार।